बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको fish ki Mahek ख़त्म करने में प्रॉब्लम होती है। तो आज मैं आप लोगों के लिए छोटी सी ट्रिक लेकर आई हूँ, आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। जब हम बाज़ार से fish लेके आते हैं तो उसको ऑलरेडी मसाला जो है लगा होता है, लेकिन उससे ज़्यादातर इसकी जो महक है वो ख़त्म नहीं होती। तो ये देखें इसके ऊपर जो मसाला लगा हुआ है। और मैं आप लोगों को बहुत ही आसान सा तरीका बताऊंगी आपने इसकी स्मेल कैसे ख़त्म करनी है। और ये हमारे पास एक प्याली दही है, ये इसमें जाएगी। साथ ही हमारे पास दो से तीन अदद लीमू हैं, ये इसमें हम निचोड़ देंगे। इसको अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। आपने इसके पीसेस पकड़ के उसको अच्छे से दही लगानी है और कुछ भी इसको लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपने दो से तीन अदद लीमू लेने हैं और एक दही की एक प्याली लेनी है। तो आपने इसको लगाकर दस से पंद्रह मिनट के लिए आप इसको रख सकते हैं और आपकी जो fish है इसमें से कभी भी महक नहीं आएगी। आपने इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करना है। अब हम इसको कवर करके रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट हो गए, हमने fish को दही और लीमू लगा के रखा हुआ था। तो अब हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। और ये वॉश मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे वॉश करना है। ये जो ब्लैक ब्लैक सी चीज़ें हैं ये आपने बिल्कुल उतार देनी है इसकी। देखें आपको ज़रा भी मुश्किल नहीं होगी इसको वॉश करने में। ये देखें, दही और लीमू से फ़ायदा ये है कि आपकी जो मछली है इसको आपको ज़्यादा कोशिश नहीं करनी पड़ेगी, ये जो इसके ऊपर ब्लैक सी चीज़ होती है उतारने में। ये देखें जी माशाल्लाह से बहुत ही साफ़ सुथरा हो गया हमारा ये जो फ़िश का पीस था। इसी तरह से हम दूसरों को भी वॉश कर लेंगे। फ़िश को हमने धोकर बोल में रख लिया है और देखें माशाल्लाह से बहुत ही साफ़ हो गया है हमारी जो फ़िश है, चारों तरफ से देख सकते हैं आप। और ये छोटी सी ट्रिक मैंने जो आप लोगों के साथ शेयर की है, आपने जब भी घर में फ़िश लेकर आएँ और इस ट्रिक को ज़रूर आज़माएँ। और इसमें महक की तो बिल्कुल गुंजाइश ही नहीं रही और आपके हाथों से भी इंशाल्लाह महक नहीं आएगी। तो आपने इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करना है। अगर आपको हमारी ये आज की वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारी वीडियो को शेयर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।